तो गाइज फाइनली मैंने Online Fee Calculator टूल की जो स्क्रिप्ट है उसे रेडी कर लिया और आज की इस वीडियो में आपको वो फ्री स्क्रिप्ट तो प्रोवाइड करूंगा ही, साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे आपको उसे एडिट करना है और कस्टमाइज करना है। उसी के साथ साथ वहां पर एडसेंस का अप्रूवल कैसे मिलेगा और उसे आप रैंक कैसे करोगे, एसईओ कैसी होगी, सब कुछ मैं इन डेप्थ आपको बताने वाला हूं। तो अगर आप भी इस टूल वेबसाइट को बना के इंटरनेशनल ट्रैफिक लाना चाहते हो और वहां से एक अर्निंग करना चाहते हो यार, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहना, क्योंकि सब कुछ मैं स्टेप वाइज जाऊंगा, तो आपको इस स्टेप को मिस मत कर देना और वीडियो में एंड तक बने रहना। Hello guys, welcome to our YouTube channel Web Beast. तो गाइस इससे पहले मैं आपके साथ वो स्क्रिप्ट शेयर करूं और इस वीडियो में हम आगे बढ़े, मैं आपको बताना चाहूंगा यार कि पिछली वीडियो में मैंने बात करी थी लो कंपटीशन कीवर्ड आइडियाज की, जो कि Fee Calculator टूल के ऊपर थे, जहां पर मैंने आपको इन डेप्थ बताया था कि क्यों आपको ये टूल बनाना चाहिए और कौन कौन से वो लो कंपटीशन कीवर्ड्स हैं जहां पर आप रैंक कर सकते हो ईजिली और इस टूल वेबसाइट को बना के आप मंथली 300 टू 400 डॉलर्स की एक पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हो। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं रेकमेंड करूंगा कि इस वीडियो को यहीं पर रोक दें और पिछले वीडियो को मेरा जरूर देख लें, ताकि आपको पता चल जाए, क्लैरिटी मिल जाए कि आपको ये टूल वेबसाइट बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए। उसमें मैंने सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेन करा हुआ है। अब ये चीज मैंने आपको बता दी है, तो अब हम इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं रिक्वायरमेंट्स की कि क्या-क्या चीजें आपके पास होनी ही चाहिए इस टूल को बनाने के लिए। तो जो सबसे पहली रिक्वायरमेंट रहेगी that is a domain name. अब डोमेन नेम आप कौन सा लेते हो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो मैं आपको रेकमेंड करूंगा वो ये है कि आपकी डोमेन नेम के अंदर फी और कैलकुलेटर जो कीवर्ड है ये होना ही चाहिए। यहां पर आपको एक चीज दिमाग में रखनी है कि आपको ना ही पेपाल कीवर्ड को यूज करना अपनी डोमेन के अंदर और ना ही आपको स्ट्राइप कीवर्ड को यूज करना है, क्योंकि ये प्रोप्राइटरी कीवर्ड्स हैं, ये उनका कॉपीराइट है, ट्रेडमार्क है, तो वो आपकी साइट को उड़वा देंगे अगर आप इस चीज को डोमेन नेम में यूज करते हो। तो इसे हमेशा दिमाग में रखना। और इसी रीजन की वजह से मैंने जो अपनी डोमेन नेम ली है वो मैंने my fee calculator dot com से ली है। आपको जो भी कॉम्बिनेशन मिलता है आप उस कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हो। अब कीवर्ड्स मैंने यार पिछली वीडियो में शेयर करें तो मैं यहां पर नहीं बताऊंगा। अगर आपको कीवर्ड के आइडियाज लेने हैं तो आप मेरा पिछला वीडियो डेफिनेटली चेकआउट कर लेना। जो सेकंड रिक्वायरमेंट रहेगी that will be a hosting. आपके पास होस्टिंग होनी ही चाहिए, क्योंकि जो मैंने स्क्रिप्ट बनाई है वो ब्लॉगर के ऊपर काम नहीं करेगी। तो अगर आपके पास होस्टिंग है तो आप उसी को यूज कर सकते हो, नहीं है तो जो मैं आपको रेकमेंड करूंगा दैट विल बी होस्टिंगर, और उसी के ऊपर मैं आपको ये स्क्रिप्ट का पूरा सेटअप भी बताने वाला हूं। होस्टिंगर से आपको बहुत ही ज्यादा अफोर्डेबल रेट्स के अंदर होस्टिंग मिल जाती है। आप सिर्फ तीन हजार रुपए के अंदर एक साल के लिए आपको होस्टिंग मिल जाएगी। एक डोमेन नेम आपको फ्री में मिलेगा, एसएसएल सर्टिफिकेट फ्री में मिलेगा। उसी के साथ साथ यहां पर आप हंड्रेड वेबसाइट्स क्रिएट कर सकते हो। होस्टिंगर से अपनी बेस्ट डील को एक्टिवेट करने के लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूं, वहां पे क्लिक करके आप अपनी बेस्ट डील को एक्टिवेट कर लो। डील एक्टिवेट होने के बाद चेकआउट के टाइम पे आप WBBEAST Coupon Code को यूज कर सकते हैं, आपको एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, बिगिनर्स के लिए होस्टिंगर बढ़िया है, इसलिए मैं आपको रेकमेंड कर रहा हूं। और अगर आप किसी और होस्टिंग के साथ जाना चाहते हो उसके भी बेस्ट बाय लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। इसके बाद जो लास्ट चीज आपको रिक्वायर्ड रहेगी that will be a script, जो कि मैंने ऑलरेडी बना दी है और उसका जो डाउनलोड लिंक है वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगा, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया हुआ है। डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और मेरे टेलीग्राम चैनल से इस फ्री स्क्रिप्ट को डाउनलोड कर लें और उसके बाद फिर यार हम चलते हैं अपनी लैपटॉप स्क्रीन पे। तो गाइस स्क्रिप्ट आपके पास पहुंच गई होगी, अब उसको कैसे हमें अपडेट करना है उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि यार ये जो हमारी स्क्रिप्ट है ये दिखेगी किस तरीके से। एक बार आप उसे सेटअप कर दोगे तो यहां पर मैंने my fee calculator dot com जो डोमेन है उसके ऊपर इस स्क्रिप्ट को जो है वो सेटअप कर दिया हुआ है। यहाँ पे अगर मैं आपको रिफ्रेश करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि टॉप पे हमारा हेडर आ गया, उसके बाद एक एड बैनर आता है जिसे कि कैसे एडिट करना है क्या करना है सब कुछ बता दूंगा। नीचे हमारा कैलकुलेटर का पार्ट है, उसके नीचे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है, फिर से ऐड आती है, फिर यहाँ पे एक इमेज है और नीचे यहाँ पर कुछ और रिटर्न कंटेंट डाला हुआ है। अब यहाँ पर अगर आप जो अमाउंट है वो एंटर करते हो, जैसे सपोज कोई बंदा हज़ार डॉलर मंगवाता है पेपाल से तो वो यहाँ पे हज़ार एंटर करेगा। जैसे वो कैलकुलेट फी के ऊपर क्लिक करता है यहाँ पर उसकी जो फी है वो कैलकुलेट हो जाती है। यहाँ पर आपको बहुत बढ़िया से जो यूआई है ये मिल रहा है। सेम चीज़ मैंने यहाँ पे स्ट्राइप पे भी करी हुई है। यहाँ पे स्ट्राइप फी कैलकुलेटर आ जाता है। अगर बंदा यहाँ पे तीन हज़ार ऐड कर देता है, सपोज वो तीन हज़ार डॉलर मंगवाना चाहता है, कैलकुलेट फी करेंगे तो यहाँ पर उसकी जो अमाउंट है वो आ जाएगी कि अगर वो तीन हज़ार मंगाएगा तो इस पर जो फीस लगेगी that will be eighty seven dollars और उस पर जो उसे अमाउंट रिसीव होगा वो इतना होगा। और अगर वो कंपनी से तीन हज़ार डॉलर अपने अकाउंट में डलवाना चाहता है तो फिर उसको three zero eight nine dollars मंगवाने चाहिए ताकि एटी नाइन डॉलर्स की फीस लग जाए और उसके अकाउंट में तीन हज़ार डॉलर आ जाए। आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो गाइज यहां पर अभी तक आपके पास जो स्क्रिप्ट है वो आ चुकी है और आई होप कि आपने होस्टिंग और डोमेन को कनेक्ट कर लिया होगा। उसमें कोई दिक्कत हो तो मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है होस्टिंग को डोमेन को कैसे सेटअप करना है होस्टिंगर के साथ, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप डेफिनेटली देख सकते हो अगर आपको दिक्कत आती है। तो सबसे पहले आपको अपने जो होस्टिंग अकाउंट है उसके अंदर आ जाना है और आपको यहाँ पे फाइल मैनेजर के अंदर चले जाना है। फाइल मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पर आपको पब्लिक एचटीएमएल के अंदर चले जाना है और यहाँ पर अगर आपके पास ऑलरेडी यहाँ पे फाइल्स अवेलेबल हैं तो उन्हें आप यहाँ पे सिलेक्ट ऑल करके डिलीट कर सकते हो, नहीं है तो फिर आपको यहाँ पे कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं है। आपका भी जो फोल्डर है वो स्टार्टिंग में एम्प्टी होना चाहिए और यहाँ पर क्योंकि मैंने फाइल्स पहले अपलोड करी हुई थी तो वो मैंने यहाँ पे डिलीट कर दिया। और अगर मैं आपको यहाँ पे रिफ्रेश करके दिखाऊं, यहाँ पर आप देख पाओगे कि यहाँ पर कुछ भी अभी अवेलेबल नहीं है और यहाँ पे होस्टिंगर का जो 403 का जो पेज है वो यहाँ पर शो हो रहा है। तो आपकी भी साइट इस लेवल पे इस तरीके की होनी चाहिए। अब हमें क्या करना है, हमने जो जिप फाइल डाउनलोड करी थी मेरे टेलीग्राम चैनल से, आपको उसे यहाँ पे अपलोड करना है। तो अपलोड करने के लिए यहाँ पे अपलोड का बटन दिया हुआ है, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके यहाँ पे जो फाइल है उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइस जो फाइल है वो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख पाओगे जो हमारी फाइल है वो अपलोडिंग पे लग चुकी है और यहाँ पे हमारी जो जिप फाइल है वो अपलोड हो चुकी है। अपलोड होने के बाद आपको सिंपली इस फाइल के ऊपर राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अनआर्काइव के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको फोल्डर नेम पूछेगा कि कहां पर आप इसे अनआर्काइव करना चाहते हो तो मैं यहाँ पर डॉट डालूंगा, आपको भी सिंपली ऐसे ही कर देना है और यहाँ पर करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे अनआर्काइव के ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जो हमारी फाइल्स हैं वो अनजिप हो चुके हैं और इस लेवल पे आप ये जो जिप फाइल है इसे डिलीट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इसे डिलीट कर देता हूँ। तो गाइस जो हमारी जिप फाइल है वो डिलीट हो चुकी है और अब हमारे पास यहाँ पर एक फोल्डर बचा है। आपको सिंपली इस फोल्डर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको सिंपली ये सारी फाइल्स को जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मूव फाइल के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको ये जो डबल डॉट्स दिख रहे हैं आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मूव के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे मैं आपको बता रहा हूं आप वैसे वैसे करते जाओ, आपकी भी साइट बहुत बढ़िया से चलेगी। अगर आपको ये स्टेप मिस कर दोगे तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है। यहाँ पर हमारी सारी फाइल्स मूव हो चुकी हैं। जैसे ये फाइल मूव हो जाएंगी आपको सिंपली ये जो फोल्डर है फी कैलकुलेटर WBBEAST इसे आपको डिलीट कर देना है। तो यहाँ पर मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। तो गाइज इस लेवल तक हमने जो फाइल्स हैं उन्हें अपलोड कर दिया और जैसे हमारी पहले ये जो साइट थी my fee calculator dot com जो कि मैं अभी क्रिएट कर रहा हूं आपको दिखाने के लिए, यहां पर 403 आ रहा था। अगर आप इसे अभी रिफ्रेश करोगे तो ये साइट कुछ इस तरीके की दिखेगी जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था। ऑलमोस्ट सारी चीजें यहां पर सेटअप हो रखी हैं। अब यहां पर हमें एक एक करके सारी चीजें एडिट करेंगे। अगर आपकी भी साइट इस तरीके की दिख रही है तो आप कंटिन्यू कर सकते हो, नहीं दिख रही है तो फिर आप इस वीडियो को दोबारा से स्टार्ट करो और आपने जो भी स्टेप गलत करा है उसे आप दोबारा से आप फिक्स कर सकते हो। तो गाइज अब हमें क्या करना है, आपको जाना है यार पब्लिक एचटीएमएल का जो हमारा फोल्डर है वहां पे और यहां पर आपको ब्रांड डॉट पीएचपी नाम से एक फाइल मिलेगी। आपको इसके ऊपर डबल क्लिक करना है और ये जो फाइल है ये ओपन हो जाएगी। अब हम यहाँ पर वैल्यूज एडिट करेंगे। यहाँ पर आपकी साइट की ब्रांडिंग के रिलेटेड सारे जो वेरिएबल्स हैं वो सेटअप करे हुए हैं। जैसे मेरी जो डोमेन नेम है उसका नाम है my fee calculator dot com और जैसे मैंने आपको बताया था कि आप भी डोमेन नेम कुछ इस तरीके का ही लोगे, फ्री फी कैलकुलेटर या ऑनलाइन फी फी कैलकुलेटर जो भी होगा, आपको यहाँ पर अपना जो डोमेन की सारी डिटेल्स हैं, ब्रांडिंग की डिटेल्स हैं, वो आपको यहाँ पर चेंज करनी है ताकि आपकी जो साइट है वो आपके हिसाब से कस्टमाइज हो जाए। अभी पर यहाँ पर सारी मेरी वैल्यूज डली हुई हैं, अगर आप उन्हें यूज करोगे तो फिर आपकी साइट उस तरीके से बिहेव नहीं करेगी, उस तरीके से सेटअप नहीं होगी जैसे आप चाहते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जो डोमेन नेम है वो एंटर करना है। तो सपोज आपका है free my fee calculator dot com, तो आपको यहाँ पे वो चीज़ डाल देनी है। उसके बाद आपको अपनी साइट के बारे में बेसिक एक टेक्स्ट डालना है, जहां पर आप जो कीवर्ड्स हैं जो मैंने पिछली वीडियो में शेयर करे थे उनका भी कुछ मेल्ड यूज कर सकते हो। जो मैंने यहां पर वैल्यू यूज करी है that is free PayPal fee calculator minus Stripe fee calculator. आप यहां पर अपने हिसाब से कोई भी वैल्यू ऐड कर सकते हो, जैसे मैं यहां पर अभी ऐड कर देता हूं। यहां पर हमने इसे एडिट कर दिया। इसके बाद आपको यहां पर अपना जो ईमेल आईडी है उसे यहां पर अपडेट कर देना है। सपोज आपकी जो ईमेल आईडी है, जो भी आपकी ईमेल आईडी है आप उसे यहां पर डाल सकते हो। मैं यहां पे अपडेट करने के लिए अपनी जो दूसरी ईमेल है team WebBeast at the rate Gmail dot com उसे यहाँ पे एंटर कर दे रहा हूँ। और इसके बाद आपको अपनी साइट का जो यूआरएल है, जहां पर आपने जो डोमेन नेम लिया हुआ है वो यूआरएल आपको डालना है। तो यहाँ पर जो मेरी साइट का यूआरएल है that is H T T P My fee calculator dot com तो मैंने यहाँ पर इसे वही डाला हुआ है। आपकी साइट का जो भी यूआरएल हो आपको उसे यहाँ पर एंटर कर देना है। जैसे ही आपकी ये सारी चीज़ें एडिट हो जाएं उसके बाद आपको सिंपली सेव के ऊपर क्लिक करना है और जैसे ही आपकी ये फाइल जो है वो सेव हो जाएगी उसके बाद आप यहाँ पे टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे आपको क्रॉस का बटन दिखेगा, आप इसे क्लोज कर सकते हो। और क्लोज करने के बाद जब अपनी साइट को आप यहाँ पे रिफ्रेश करोगे तो आपकी जो वैल्यूज़ हैं वो आपने जो डेटा डाला हुआ है उसके हिसाब से यहाँ पर अपडेट हो जाएंगी, आप यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट चीज़ आप अपडेट कर सकते हो वो ये जो आपको आइकन दिख रहा है जस्ट आपकी डोमेन नेम के लेफ्ट साइड पे, और यहाँ पर आपको टाइटल बार में भी जो आइकन दिख रहा है, अगर आप इसे एडिट करना चाहते हो तो उसके लिए आपको आ जाना है पब्लिक एचटीएमएल में और यहाँ पर आपको आईएमजी का जो फोल्डर है इसे आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको दो इमेजेस दिखेंगी, जो ये जो हमारी आइकन डॉट पीएनजी इमेज है ये इमेज हमारी शो होती है ब्रांडिंग के जगह पे जहां पर आपका डोमेन का यूआरएल है उसके लेफ्ट में, और टाइटल में ऊपर आपको यहाँ पर ये जो आइकन दिख रहा है ये हमारा आइकन है आइकन डॉट पीएनजी। आप अपनी साइट के हिसाब से जो भी आइकन डालना चाहते हो आप उस आइकन को अपलोड कर सकते हो, वो पीएनजी फॉर्मेट में होगा। तो यहाँ पर सिंपली आपको उस फाइल को रिप्लेस कर देना है और आपका ये जो लोगो है ये आपका चेंज हो जाएगा, तो इसे भी आप डेफिनेटली कर लेना। मैंने ये जो लोगो है ये मैंने गूगल से डाउनलोड करा है, अगर आप गूगल से करना चाहते हो आप वो भी कर सकते हो। खुद का बनाना है तो आप कैनवा के ऊपर खुद का जो अपना आइकन है वो बना के उसे भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। अब इसके बाद आपको जो नेक्स्ट चीज करनी है कि आपको दोबारा से पब्लिक एचटीएमएल जो फोल्डर है इसके अंदर आ जाना है और यहाँ पर आपको इंडेक्स डॉट पीएचपी करके फाइल मिलेगी, आपको इसके ऊपर डबल क्लिक करना है और इस फाइल को ओपन कर लेना है। अब इस फाइल में आपका जो पेपाल Fee Calculator ये जो मैंने होम पेज के ऊपर बनाया हुआ है इसका अब हम ये जो कंटेंट है इसे चेंज करने वाले हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहली चीज आपको चेंज करनी है, जो टाइटल मैंने यहाँ पर दिया हुआ है पेपाल Fee Calculator, आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी स्टार्टिंग में यहाँ पे जो टाइटल आ रहा है वो पेपाल Fee Calculator बहुत ही छोटा सा टाइटल है। अगर आप इसे अपडेट करना चाहते हो, अपने हिसाब से इसे एसईओ ऑप्टिमाइज करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको ये जो टाइटल फील्ड है इसे यहाँ पर चेंज कर देना। जैसे अगर मैं यहाँ पे कुछ एडिट करना चाहूँ तो गाइस यहाँ पर मैंने जो टाइटल है वो अपडेट कर दिया, आप अपने हिसाब से जो टाइटल है उसे एंटर कर सकते हो। इसके बाद जो आपको नेक्स्ट चीज डालनी है कि यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन है अपने जो इंडेक्स पेज, जो कि हमारा पेपाल Fee Calculator का जो इंडेक्स पेज है, उसे यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन अपडेट करना है। डिस्क्रिप्शन आपको अपने हिसाब से डालना है, टाइटल, डिस्क्रिप्शन और कीवर्ड्स आपके हिसाब से होने चाहिए। अगर आप उन्हें कस्टमाइज करोगे तभी आपकी साइट ऊपर रैंक करेगी बाकियों के कंपैरिजन में। अगर आप कॉपी पेस्ट करोगे तो फिर वो चीज़ वर्कआउट नहीं करेगी। मैंने पहले बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, टाइटल कैसे डालना है, डिस्क्रिप्शन कैसे डालना है, कीवर्ड्स कैसे डालने हैं। अगर आप एक अपडेटेड वीडियो चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं ट्राई करूंगा आने वाली वीडियो में डिटेल में आपको बताऊं कि टाइटल आपकी साइट का कैसा होना चाहिए, डिस्क्रिप्शन कैसे होनी चाहिए और कीवर्ड्स कैसे आपको डालने हैं। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन सिंपल सी डाल देता हूँ, जो मैंने टाइटल डाला था वही मैंने पेस्ट कर दिया है। और कीवर्ड्स के नाम पे जो कीवर्ड्स मैंने पिछली वीडियो में शेयर करे थे उन्हीं में से मैं कुछ कीवर्ड्स यहाँ पे लिख देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर मैंने टाइटल, डिस्क्रिप्शन और कीवर्ड्स तीनों ही एंटर कर दिए हैं। जैसे ही आप ये चीज़ कर दो उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक करना है और हमारी साइट के यहाँ पे टाइटल, डिस्क्रिप्शन और कीवर्ड्स जो है वो सेव हो जाएंगे। अगर आप यहाँ पे क्रॉस चेक करना चाहते हो तो सिंपली आप अपनी साइट को रिफ्रेश करो और यहाँ पर आपको दिखेगा कि आपका जो टाइटल है वो अपडेट हो चुका है। और अगर आप यहाँ पर शो सोर्स करोगे तो यहाँ पर भी सोर्स में आपको दिख जाएगा कि आपकी साइट का जो डिस्क्रिप्शन है और कीवर्ड्स हैं ये यहाँ पर अपडेट हो चुके हैं। अब इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आपको अपडेट करनी है वो यहाँ पर मैंने कैलकुलेटर टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन डाला हुआ है। अब यहाँ पर आपको क्या है कि हमने यहाँ पे टूल तो बना दिया है, लोगों ने टूल आके देख भी लेना है, उन्होंने यूज़ भी कर लेना है, लेकिन गूगल को भी हमें बताना है यार कि हम कर क्या रहे हैं, ताकि हम वेरियस कीवर्ड्स के ऊपर रैंक कर सकें, ताकि वहाँ से हमें ट्रैफिक आए, क्योंकि ट्रैफिक आएगा तभी हम अर्निंग कर पाएंगे। और ट्रैफिक के लिए आपको बताना पड़ेगा कि आप एक्चुअल में कर क्या रहे हो, तो उसके लिए आपके पास टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन होनी ही चाहिए। तो ये जो टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन है ये आपको अपने हिसाब से लिखनी है और यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि इसे हम लिखेंगे कैसे। तो ये जो कंटेंट है ये भी आपका इंडेक्स डॉट पी एच पी में ही आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको ये जो दिख रहा है टेक्स्ट, यही टेक्स्ट आपका वहाँ पे आ जाता है। तो इसे हम यहाँ पे डिलीट कर देंगे और अब आपको यहाँ पे 300 टू 400 वर्ड्स का एक बढ़िया सी डिस्क्रिप्शन आपको लिख देनी है अपने पेपाल Fee Calculator के ऊपर। अब इस डिस्क्रिप्शन को लिखने के लिए जो मैं चीज़ आपको रिकमेंड करूंगा वो ये है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा कीवर्ड स्टफिंग भी मत करना। कीवर्ड स्टफिंग तो करनी है लेकिन उतनी भी ज़्यादा नहीं करनी कि सिर्फ आप कीवर्ड्स ही डालो और बाकी आप कंटेक्स्ट को भूल जाओ। आपको यहाँ पर अपने टूल की एक बेसिक डिस्क्रिप्शन देनी है 200 से 300 से 400 वर्ड्स के अंदर अंदर, ताकि आप गूगल को और लोगों को समझा सको कि आपका ये टूल बेसिकली करता क्या है। जैसे कि पेपाल यहाँ पर 3.9 या 2.9 जो भी कमीशन लेता है हम उसे कैलकुलेट करके फ्री ऑफ कॉस्ट यूजर को बता देते हैं और यूजर उसे देख के अपने हिसाब से चार्ज कर सकता है जो भी वो करना चाहे। तो आपको वही सेम चीज इंग्लिश के अंदर कीवर्ड्स के साथ आपको यहाँ पर लिख देनी है। तो मैं यहाँ पर आपको एक सैंपल डिस्क्रिप्शन जो है वो लिख के आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन है वो मैंने एंटर कर दी और डिस्क्रिप्शन एंटर करने के बाद आप सिंपली यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक करोगे तो आपकी जो डिस्क्रिप्शन है सेव हो जाएगी। सेव होने के बाद अगर आप अपने पेज को रिफ्रेश करोगे तो जो डिस्क्रिप्शन है वो आपकी यहाँ पर आ जाएगी। मैंने कोई बहुत बड़ा कुछ नहीं लिख दिया है, सिंपल सा जो हमारा टूल काम करता है मैंने यहाँ पर वही सेम चीज़ रिपीट कर दिया। आपको भी अपने हिसाब से 300 से 400 वर्ड्स के बीच में इस डिस्क्रिप्शन को लिख देना है और मैं होप कर रहा हूं कि आप वो चीज़ बढ़िया से लिख दोगे। एक बार आपकी जो डिस्क्रिप्शन है ये भी फिनिश हो जाए तो उसके बाद अगर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक इमेज दिख रहा है और ये इमेज डालने का मेन रीज़न यही है कि अगर आपके टूल वेबसाइट के अंदर इमेजेस होंगी या एटलीस्ट एक इमेज होगी तो वहां पर गूगल एडसेंस का जो अप्रूवल है वो होने में जो ईज है वो आपको मिल जाती है। मैंने इस इमेज को सिंपली कैनवा डॉट कॉम से क्रिएट करा है, वहां पर उनका एक पूरा टेम्पलेट बना हुआ था उस टेम्पलेट में मैंने यहाँ पर अपना जो डोमेन नेम है my fee calculator dot com वो लिख दिया और साथ में यहाँ पे पेपाल और स्ट्राइप की, क्योंकि हम फ़ी कैलकुलेट करते हैं तो वो यहाँ पे मैंने वैल्यूज़ डाल दी हैं। आप अपने हिसाब से उस इमेज को जो है वो क्रिएट कर सकते हो और ये जो टेम्पलेट है, अगर आप इसी सेम टेम्पलेट को यूज़ करना चाहते हो तो इस टेम्पलेट का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगा, वहाँ से जाओ, इस टेम्पलेट आ जाएगा आपके सामने, वहाँ पर अपनी वैल्यूज़ को एडिट करो एंड डन, आपकी जो इमेज है वो बन जाएगी। एक बार आपकी इमेज बन जाए उसके बाद आपको आ जाना है यार पब्लिक एचटीएमएल के फोल्डर के अंदर और यहाँ पर आने के बाद आपको सिंपली ये जो इमेज का फोल्डर है आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जो इमेज दिख रही है main underscore page dot P N G, यही सेम इमेज आपकी यहाँ पर शो हो रही है। तो आपने जो भी इमेज क्रिएट करी होगी उसे आपको रीनेम कर देना है main underscore page dot P N G में और उसे आपको यहाँ पे अपलोड करके रिप्लेस फाइल पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आपकी वो फाइल यहाँ पे अपलोड हो जाएगी आपकी सेम इमेज यहाँ पर शो होने लग जाएगी। तो ये बहुत ज़्यादा सिंपल है। अब इमेज अपडेट होने के बाद आपको यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा कि मैंने यहाँ पर कुछ स्टेप्स भी लिखे हुए हैं और साथ ही यहाँ पर अगर आप कोई आर्टिकल डालना चाहते हो, कस्टम आपको लगता है कि कोई और इन्फॉर्मेशन आप ऐड करना चाहते हो तो वो आप यहाँ पर कर सकते हो और उनका मैंने यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। ये चीज़ ऑप्शनल है, बट अगर आपको गूगल एडसेंस के लिए श्योरिटी चाहिए कि आपको मिले ही मिले तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ पर भी 300 टू 400 वर्ड्स का या तो आर्टिकल कंटेंट, कोई कंटेंट का पीस यहाँ पे डाल दो related to PayPal fee calculator या पेपाल के बारे में या कुछ भी आपको इस टूल के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन डाल देनी चाहिए, या फिर अगर आप कुछ पॉइंट वाइज कोई चीज़ें बताना चाहते हो, कोई फीचर्स, कोई एड ऑन्स या कोई भी डिटेल्स, वो आप यहाँ पर ये जो वन टू थ्री का हमने यहाँ पे बनाया हुआ है इसके अंदर आप वो चीज़ शेयर कर सकते हो, ताकि आपकी जो एडसेंस की अप्रूवल का जो पूरा परसेंटेज है कि आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा वो बढ़ जाए और आपकी साइट जल्दी से जल्दी एडसेंस के लिए अप्रूव हो जाए और आप यहाँ वहां से अर्निंग कर पाओ। तो उसी चीज़ के लिए ये चीज़ मैंने यहाँ पर दी हुई है। अब इसे कैसे एडिट करना है मैं आपको वो बता देता हूँ। तो इस टेक्स्ट को एडिट करने के लिए आपको दोबारा से आ जाना है यार पब्लिक एचटीएमएल फोल्डर के अंदर और यहाँ पर आने के बाद आपको आ जाना है इंडेक्स डॉट पीएचपी, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। इस फाइल में आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको ये दिख रहा होगा, सबसे नीचे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा मैंने यहाँ पे एक एच टू में हेडिंग दी हुई है जो कि है how to calculate PayPal fee for free. यहाँ पर आपकी जो भी हेडिंग होगी वो आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो और यहाँ पर आपकी वो जो हेडिंग है वो आ जाएगी। आप जो भी कंटेंट डालना चाहते हो, आप लोगों को बताना चाहते हो इस टूल को यूज़ कैसे करना है, बेनिफिट क्या है, क्या क्या फीचर्स आपने ऐड करे हुए हैं या फिर क्या क्या फॉर्मूला यूज़ करा है, पेपाल कितना कमीशन लेता है, क्या सब सब कुछ आप अपने थॉट्स के हिसाब से यहाँ पर डाल सकते हो। डालोगे तो एडसेंस अप्रूवल की जो प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ जाएगी, नहीं डालोगे तो प्रोबेबिलिटी कम रहेगी, जीरो नहीं होगी बट वो कम हो जाएगी कंपेयर टू जिस बंदे ने यहाँ पर वो कंटेंट डाला हुआ है। तो टाइटल हो गया और उसके बाद यहाँ पर अगर आप स्टेप्स देना चाहते हो तो आपको यहाँ पे स्टेप्स के यहाँ पे मैंने दिया हुआ है एल आई के अंदर आप जो भी डालोगे वो वहां पर आपका जो स्टेप है वो बन के आ जाएगा। तो सपोज यहाँ पे मैं कुछ भी डाल देता हूँ और इसे यहाँ पे मैं सेव करके आपको एक बार दिखा देता हूँ और आपका वो जो स्टेप है वो वहाँ पे अपडेट हो जाएगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा जो फर्स्ट स्टेप है वो आ चुका है, तो आपको अपने हिसाब से डाल देना। अगर आप यहाँ पे स्टेप्स नहीं डालना चाहते हो, पॉइंट वाइज नहीं लिखना चाहते हो, तो सिंपली आप फिर ये जो पैराग्राफ हमने लिखा हुआ है इसे डिलीट कर सकते हो, और जो हमने नॉर्मल यहाँ पे कंटेंट डाला हुआ है पैराग्राफ के अंदर, जो भी आप आर्टिकल का कंटेंट है वो डालना चाहते हो तो आप सिंपली उसे भी यहाँ पर डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैं एक बार कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, आपको ऐसे नहीं करना, आपको दोबारा से अपना कंटेंट लिखना है 300 टू 400 वर्ड्स का, बट आपको दिखाने के लिए मैं यहाँ पर ये जो आर्टिकल है इसे यहाँ पर पेस्ट कर दे रहा हूँ। और पेस्ट करने के बाद अगर हम यहाँ पे सेव करेंगे तो सेव के बाद हमारा ये जो कंटेंट है ये अपडेट हो जाएगा, और आप यहाँ पे देख पाओगे कि हमारा जो आर्टिकल का कंटेंट का पीस था वो यहाँ पर हमारा आ चुका है। तो आपको सिंपली इसी सेम वे में आपको यहाँ पर इस पेज को एडिट करना है, और यहाँ पर सारी कस्टमाइजेशंस हो चुकी हैं इंडेक्स पेज की। लेकिन एक चीज जो आपको यहाँ पे दिख रही होंगी कि जो एड बैनर्स हैं, यहाँ पर जब एड लगेगी तब तो इनका कोई मतलब है यार, बट स्टार्टिंग के डेज में जब हमारे पास एडसेंस का अप्रूवल नहीं है, हम सिर्फ अप्लाई कर रहे होंगे, फिर तो ये बहुत ज़्यादा अनोइंग लगेंगी। तो उस टाइम तक आप इन एड बैनर्स को जो है वो हाइड करके रख सकते हो। वो करना कैसे है वो मैं आपको बता देता हूं। तो अब एड बैनर्स को हाइड करने के लिए आपको सिंपली आ जाना है यार अपना जो भी पब्लिक एचटीएमएल का फोल्डर है उसके अंदर, और यहाँ आने के बाद सबसे पहले आपको आना है यार इंडेक्स डॉट पीएचपी पे, आपको इस पे डबल क्लिक कर देना है। यहाँ पर अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट टूल करके एक ऑप्शन दिखेगा, आपको यहाँ पे सारा कोड दिखा हुआ है। आपको सिंपली इस कोड के पहले जस्ट ये जो डीआईवी का स्टार्टिंग का जो मार्क है इसके पहले आपको एक लेस देन का साइन लगाना है, एक्सक्लेमेशन लगाना है, माइनस माइनस लिखना है, और यहाँ पर आपका जो कंटेंट है सारा का सारा कमेंट हो जाएगा। और कमेंट होने के बाद आपका जो एंडिंग डीआईवी है लॉजिक के हिसाब से आपको सिंपली यहाँ पे माइनस माइनस और यहाँ पर आपको ग्रेटर देन का साइन लगा देना है। और यहाँ पर हमारा ये जो पूरा पूरा ऐड का बैनर, ये जो स्पेस मैंने दिया हुआ था, ये यहाँ पर कमेंट आउट हो चुका है। कमेंट आउट होते ही आपको सिंपली यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है, और जैसे ही आप इसे सेव कर दोगे, अगर आप यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हो तो आप यहाँ पे देख पाओगे आपका जो बैनर था वो गायब हो चुका है। सेम वे में आपको क्या करना है कि ये जो इंडेक्स डॉट पीएचपी इसे तो हम काट देंगे, और यहाँ पर अब हमें जाना है फुटर डॉट पीएचपी के अंदर। यहाँ पर भी आपको इसी तरीके से एडवर्टाइजमेंट फुटर का एक ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर आपको लेस देन का साइन, एक्सक्लेमेशन, माइनस माइनस, और यही सेम चीज हम यहाँ पे डीआईवी के बाद भी करेंगे, माइनस माइनस और ग्रेटर देन का साइन। ये करते ही सेव कर देना है, और ये भी हमारा जो एड बैनर है ये हाइड हो जाएगा। और इसके बाद आपको सिंपली क्लोज पे क्लिक करना है, और यहाँ पर फिर आपको आ जाना है हेडर डॉट पीएचपी की फाइल के अंदर, इसे हम डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर भी आपको एडवर्टाइजमेंट का जो पूरा सेक्शन है ये मिलेगा। इस पे हम जाएंगे, यहाँ पे लेस देन का साइन, एक्सक्लेमेशन, माइनस माइनस, और यहाँ पर आपको यहाँ पे माइनस माइनस और ग्रेटर देन का साइन। जैसे ही हो गया सेव पे क्लिक करो और आपके सारे एड बैनर्स जो हैं वो हाइड हो जाएंगे। और अगर हम यहाँ पर जाके दोबारा से रिफ्रेश करें तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि यहाँ पर अब आपको कोई भी बैनर नहीं दिख रहा होगा। I hope आपको समझ आ गया होगा कैसे ये चीज़ें काम करती हैं। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और एक्सप्लेन मैंने आपको कर दिया है। और यहाँ पर हमारा जो इंडेक्स पेज है वो रेडी है पब्लिश होने के लिए, बट हम उसे बाद में करेंगे, पहले हमें बाकी चीज़ें भी फिक्स करनी है।
एक बार यहाँ पर टूल को मैं आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ कि सब कुछ अच्छे से वर्कआउट कर रहा है। तो यहाँ पर अगर हम फोर थाउजेंड डॉलर्स एंटर करते हैं और यहाँ पर कैलकुलेट फ़ी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारी जो फ़ी है वो कैलकुलेट हो जाएगी। आप भी ये चीज़ ट्राई आउट करके देखना, आपका भी टूल जो है वो वर्किंग कंडीशन में होना चाहिए और कुछ इस तरीके का आपका जो टूल है वो दिखना चाहिए। अब यहाँ पर हमारा जो इंडेक्स पेज है वो कंप्लीट हो चुका है। अब जो सेकंड पेज आपको एडिट करना है that is Stripe fee calculator का पेज। यहाँ पर भी सारी कस्टमाइजेशंस जैसे हमने इंडेक्स डॉट पी एच पी पे करी थी तो आपको सेम फाइल यहाँ पर पब्लिक एच टी एम एल के फोल्डर में मिल जाएगी Stripe fee calculator dot P H P के नाम से। और यहाँ पर भी आपको सेम स्टेप्स को फॉलो करना है जैसे मैंने इंडेक्स डॉट पी एच पी पे कर रहा था कि पहले यहाँ पे टाइटल चेंज करना है, डिस्क्रिप्शन चेंज करनी है, कीवर्ड चेंज करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे जो टेक्स्ट है इसे अपडेट करना है, ये जो ऐड है इसे आपको हाइड करना है, इसके बाद आपको ये जो नीचे कंटेंट का पीस लिखना है आपको इसे एडिट करना है, दैट्स इट. और उसके बाद आपका जो स्ट्राइप Fee Calculator का जो पेज है ये भी कस्टमाइज हो जाएगा। मैं यहाँ पे वो चीज़ें रिपीट नहीं करूंगा, बट आप इसे भी अपडेट कर देना अगर आप अपनी साइट को बढ़िया से रैंक करवाना चाहते हो। अब यहाँ तक हमारी जो साइट है वो सारी की सारी कस्टमाइज हो चुकी है, क्योंकि कोड में मैंने ऑलरेडी डाला हुआ है कि आपका जो अबाउट अस का पेज है ये भी ऑटोमेटिकली बन के आ जाए, कॉन्टैक्ट अस का पेज ऑटोमेटिकली बन के आ जाए, प्राइवेसी पॉलिसी का पेज भी ऑटोमेटिकली आपके हिसाब से बन के आ जाए। इसमें आपको कुछ भी नहीं करना, ये सब कुछ ऑटोमेटेड ही है। जो नेक्स्ट चीज़ आपको करनी है कि आपको गूगल एनालिटिक्स का कोड अगर अपनी साइट के ऊपर लगाना है तो वो कैसे लगेगा, तो सिंपली आपको एनालिटिक्स के ऊपर अकाउंट क्रिएट कर लेना है, अपने कोड को क्रिएट करके रख लेना है। जैसे आपके पास कोड आ जाए तो सिंपली आपको पब्लिक एच टी एम एल जो फोल्डर है उसमें आना है और यहाँ पर आपको एनालिटिक्स डॉट पी एच पी का एक फाइल दिखेगी। आपको सिंपली अपने जो भी आपका कोड है उसे आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है और जैसे आप इसे पेस्ट करोगे आपका जो एनालिटिक्स ट्रैकिंग है वो भी स्टार्ट हो जाएगी सारे पेजेस के लिए इस टूल में। तो गाइज यहाँ तक सारी साइट की जो कस्टमाइजेशन है वो फिनिश हो चुकी है और अब हम लास्ट चीज़ की बात करेंगे एडसेंस का अप्रूवल कैसे मिलेगा इस टूल के ऊपर। तो टूल्स वेबसाइट के ऊपर जो एडसेंस का अप्रूवल मिलता है वो डायरेक्टली नहीं मिलता है। अगर आप इसी कंटेंट के ऊपर एडसेंस का अप्रूवल लेना चाहोगे तो बहुत कम चांसेस रहेंगे, रेयर चांसेस में ही आपको यहाँ पे एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा। जो मैक्सिमम चांसेस में अप्रूवल मिलता है वो इस तरीके से मिलता है कि आपके पास ऑलरेडी एक एडसेंस का अप्रूवल हो, आप उसमें इस साइट को अगर ऐड करोगे तो फिर आपका ये जो टूल है वो मोनेटाइज हो जाएगा एडसेंस से। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी ये फर्स्ट साइट होगी जो कि पहली बार इस टूल को बना रहे हैं, तो उनके पास कोई भी एडसेंस का अकाउंट नहीं है जहां पर वो इस डोमेन को ऐड कर सकें। तो उसके लिए फिर जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो ये है कि आप अपने इस टूल वेबसाइट के ऊपर minimum six to eight articles लिख के full fledged articles related to fee calculation या फिर पेपाल के रिलेटेड, स्ट्राइप के रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स डालो ताकि आपकी साइट के ऊपर रिटर्न कंटेंट आए, क्योंकि रिटर्न कंटेंट आएगा तभी आपको एडसेंस का अप्रूवल मिल सकता है। रिटर्न कंटेंट नहीं होगा तो फिर डायरेक्टली एडसेंस का अप्रूवल मिलना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर क्या करा है कि अगर आप यहाँ पे पब्लिक एचटीएमएल में आओगे तो आपको यहाँ पे सैंपल पेज डॉट पीएचपी नाम से एक फाइल मिलेगी। आपको सिंपली इस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कॉपी फाइल के ऊपर क्लिक कर देना है। कॉपी फाइल के क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करना है और इस फाइल की जो एक कॉपी है वो यहाँ पर बन जाएगी। कॉपी होने के बाद आप अपने पेज का जो भी नाम देना चाहते हो, जो यूआरएल देना चाहते हो, आपको सिंपली इसे रीनेम कर देना है और रीनेम करके जो भी हमारा नेक्स्ट पेज होगा, सपोज आप नेक्स्ट पेज करके बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पे next page dot P H P आपकी जो फाइल है ये बन जाएगी। रीनेम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारे जो पेज है ये बन चुका है। पेज बनने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक के बाद यहाँ पर आपको टाइटल देना है, डिस्क्रिप्शन देना है, कीवर्ड्स देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो टाइटल है आपके आर्टिकल का वो डालना है। टाइटल देने के बाद आपको सिंपली जो भी कंटेंट उसमें डालना है आपको वो कंटेंट यहाँ पर ऐड कर देना है। जैसे आपका कंटेंट ऐड हो जाए सिंपली इसे सेव कर दो। सेव करने के बाद आपको यहाँ पर हेडर डॉट पी एच पी दिखेगा, आपको सिंपली इस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मेन्यू के ऑप्शंस दिखेंगे, आपको सिंपली एक ऑप्शन को कॉपी करना है, पेस्ट कर देना है दोबारा से और यहाँ पर आपको ये जो यूआरएल दिख रहा है यहाँ पर हम डाल देंगे next minus page dot P H P और यहाँ पर हम जो भी इसका यहाँ पर लिंक का नाम देना चाहते हैं वो यहाँ पर दे देंगे, जैसे नेक्स्ट पेज है, आप अपने हिसाब से कर लेना। यहाँ पे मैंने इसे दे दिया। सेव पे क्लिक करेंगे और सेव पे क्लिक करने के बाद अगर आप यहाँ पे रिफ्रेश करोगे तो आपका जो लिंक है ये आपका टॉप बैनर पे आ जाएगा। यहाँ और यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे तो हम उस पेज के ऊपर पहुंच जाएंगे जहां पर आपने वो कंटेंट लिखा हुआ है। तो इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे सेवन टू एट आर्टिकल्स डाल देते हो तो बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं आपके टूल के ऊपर डायरेक्टली एडसेंस का अप्रूवल मिलने में। लेकिन ये चीज़ भी कॉम्प्लेक्स हो सकती है, तो इसमें जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो यही है कि अगर आपके पास ऑलरेडी एडसेंस का अप्रूवल हो तो तब आप उसमें ऐड कर लोगे तो बहुत ज़्यादा ईजिली आपको एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा और within days one to two days के अंदर भी आपको अप्रूवल मिल जाता है टूल्स वेबसाइट के ऊपर। तो अप्रूवल लेने में कोई भी दिक्कत नहीं है, बस आपको सही प्रोसेस के साथ जाना और वो प्रोसेस मैंने आपको आज बता दिया है। तो गाइज इसी कुछ तरीके से हमने यहाँ पर ये जो पेपाल फी कैलकुलेटर का जो पूरा पूरा टूल है इसे मैंने बता दिया है आपको कि कैसे आपको इसे बिल्ड करना है। स्क्रिप्ट मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है, एसईओ कैसे करना है वो भी मैंने आपको बता दिया, कस्टमाइज कैसे करना है वो भी मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, एडसेंस का अप्रूवल कैसे मिलेगा वो भी मैंने आपको बता दिया है। I hope कि आपको सब कुछ अच्छे से समझ आ गया होगा और आपकी साइट जो है वो वर्किंग कंडीशन में होगी और इसी तरीके से आप भी अपनी साइट से जो पेपाल की फीस है उसे कैलकुलेट कर पा रहे होंगे। अगर कर पा रहे हो तो मुझे कमेंट सेक्शन बता देना और कोई दिक्कत आ गई किसी प्रोसेस के अंदर, किसी स्टेप के अंदर, तो वो भी मुझे एक बार बता देना। और आपका जो भी एरर आया है उसको आप दोबारा से इस वीडियो को देखो और देखो कि कौन से स्टेप में आपने गलती करी है, उसे फिक्स करके आप भी अपने इस टूल को बनाओ, इसे कस्टमाइज करो और यहां से कुछ ना कुछ अर्निंग भी कर लो। तो गाइज यही था आज का वीडियो। I hope आपको सब कुछ अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
अगर आपको ये स्क्रिप्ट टूल कंसेप्ट अच्छा लगा तो इस वीडियो डेफिनेटली लाइक कर देना। कोई चीज़ समझ ना आई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। That's all for this video. I will meet the next one. Till then bye bye.